भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम पाँच बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आज के इस वीडियो में बहुत सारी जानकारियां आप सबको बताऊंगा। सबसे पहले आप सब भाई बहन वीडियो को पूरा जरूर देखना और जिन्होंने लाइक ना किया हो वो लाइक कर सकते हैं। बाकी अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि हर वीडियो की जानकारी आप तक आसानी से पहुंच जाए। सबसे पहले बात करें मानदेय की। मानदेय का उत्तर प्रदेश की आंगनबाड़ी बहनें बेसब्री से इंतजार कर रही हैं। अर्चना श्रीवास्तव बहन हैं, कौशाम्बी जनपद से आती हैं, जिन्होंने कहा है कि भैया जी इस समय हम लोग बहुत परेशान हैं, दवा लेना है, कॉपी किताबें बच्चों के लिए लेनी है और मानदेय जो है अभी दो महीने से कहीं अता पता नहीं है। तो विभागीय अधिकारी इस समय लापरवाहियां बरत रहे हैं। आंगनबाड़ी बहनें अपने मानदेय के लिए महीना भर हो चुका है आवाज उठाते हुए, त्योहार उनके फीके निकल गए, लेकिन अब उनको जरूरत है उनके बच्चों के एडमिशन में, किसी को दवा के खर्चे के लिए, तो अभी भी वो राह जो है देख रही हैं। लेकिन विभाग बहनों का मानदेय भेजने में कितनी लापरवाही बरत रहा है ये आप अंदाजा लगा सकते हैं। दो महीने से ऊपर हो चुका है, अब ढाई महीने हो चुके हैं। इधर बात करें आनंदमती बहन की जो बलरामपुर से आती हैं, इन्होंने कहा है कि हमारे जिले में हमारे यहाँ मार्च में तीन हजार रुपये आया था। वह बता रहे हैं कि मातृ समिति का पैसा है, तब से फरवरी और मार्च का पैसा कोई भी नहीं आया, यानी उनका जो मानदेय है वो पैसा नहीं आया। मातृ समिति के खाते में जो तीन हजार आए भी होंगे वो अन्य किसी न किसी मद के होंगे, तो वो उस अकॉर्डिंग हैं। किस मद के हैं, कैसे कैसे पैसे आने थे, महीना दो महीना पहले से इस तरह के पैसों को लेकर कई जनपदों के बारों में बारे में जानकारियां दी गई थी। अभी फिलहाल मानदेय का इंतजार सभी जिलों में उत्तर प्रदेश के आंगनबाड़ी बहनें कर रही हैं। वहीं अन्य राज्य भी हैं, जैसे राजस्थान से भी बहनें इंतजार कर रही, मध्य प्रदेश से भी कर रही, बिहार से भी कर रही। इन राज्यों से ज्यादातर बहनें जुड़ी हैं और कमेंट के माध्यम से अपनी समस्या को लिख करके भेजती हैं। सुरेंद्र यादव जी हैं, उन्होंने लिखा, दरअसल सीमा यादव बहन हैं और प्रताप जो है पुर पड़ता है, जो कि प्रयागराज जिले में पड़ता है, जहां से उन्होंने ये मैसेज किया कि मेरा प्रोफाइल जो है पोषण ट्रैकर पर उसमें आधार कार्ड और डेट ऑफ बर्थ गलत हो गया है और वेरीफाई भी हो गया है, सही करने के बारे में बताएं। देखो ये सही मेरे हिसाब से आप अपने आप नहीं कर सकती, ना मैं कर सकता। मैं आपको बता दूं ये छोटी मोटी गलतियां नहीं हैं, ये बहुत बड़ी गलतियां हैं और इनको जानबूझ करके आप करते हैं, क्योंकि आप खुद से सोचो जरा, क्या चे, चेक नहीं करना चाहिए वेरीफाई करने के पहले? और जो आप भर रही हैं वो आधार कार्ड आप गलत भर भर देंगी। कैसे गलत भर देंगी? डेट ऑफ बर्थ अपनी गलत भर देंगी तो कैसे भर रही हैं? मतलब खुद सोचिए जरा, नौकरी कर रही हैं, जिम्मेदारियां हैं आपके ऊपर इतनी बड़ी बड़ी, और आप पोषण ट्रैकर पर अपना स्वयं का प्रोफाइल अपडेट कर रही हैं, उसी में आप अपना आधार कार्ड, अपना डेट ऑफ बर्थ गलत भर रही हैं। सोचिए जरा, किसी और की तो भरना ही नहीं, अपनी स्वयं की डेट ऑफ बर्थ, अपना स्वयं का आधार कार्ड आप गलत भर रही हैं। तो भरते वक्त भाई दिमाग ध्यान देना चाहिए सबको। ये ऐसी चीजें हैं जिसकी वजह से फिर आपको दिक्कतें होती, और इन कामों को लेकर ऐसा भी नहीं कि जागरूकता भी नहीं जो है फैलाई जाती। बहुत बार मैंने दिखाया और बहुत बार बताया, ध्यान से भरें, आसान जो है थोड़ा आराम से भरें, देख लें, मिला लें, और भर भी दिया है तो वेरीफाई करो, सबमिट करो, उसके पहले चेक कर लो। ये चीजें तो कॉमन सी बात है। अब देखिएगा इस तरह से इनको दिक्कतें हैं। अब बताओ, ऐसे और भी लोग हैं, कई बहनों ने कहा कि उन्होंने आंगनबाड़ी की प्रोफाइल में सहायिका का भर दिया, सहायिका वाले में अपना भर दिया, वेरीफाई कर दिया। तो ये सब चीजें जो हैं वो इसी बात को दर्शाती हैं कि जल्दबाजी में और बिना जो है देखे, बिना जो है दोबारा चेक किए सबमिट कर देती हैं चीजें जल्दबाजी में, जिस वजह से ये होता। अन्यथा जो देखेगा आराम से दोबारा चेक कर लेगा, फिर सबमिट करेगा, तो क्यों गलती होंगी? आधार नंबर थोड़ी गलत भर दोगे, डेट ऑफ बर्थ थोड़ी अपनी गलत भर दोगे। अब आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ ही नहीं पता होगी तभी गलत भरोगे, अन्यथा डेट ऑफ बर्थ आपको पता है क्या है तो आप वही भरोगे। तो ये बहुत जो है छोटी छोटी चीजें, जो छोटी छोटी गलतियों को बढ़ा चढ़ा दिया जाता है। खैर, इस बारे में विभाग से ही संपर्क करें, हो सकता है डैशबोर्ड के लॉगिन आईडी से वही लोग कुछ कर पाएं, उनको एक्स्ट्रा जो है फीचर मिलते हों इन चीज़ों में बदलाव करने के। बाकी ना आप ना मैं, कोई कुछ नहीं कर सकता। सुनीता देवी बहन बदायूं से हैं, उन्होंने अपने वहां से एक जानकारी भेजी है जो कि सभी बहनों के लिए जानकारी बड़ी ही काम की है। पोषण ट्रैकर पर बदलाव हो चुका है। बहन ने कहा है, भैया जी सुनीता बदायूं जनपद से पोषण ट्रैकर का जो नया वर्जन है 20.6 जिसका अपडेट आया है, और भैया जी जब जो है यहाँ पर भर रहे हैं तो ऑप्शन यहाँ पर टीएचआर में सब बदल गए हैं। तो आइए देखते हैं कि कैसा क्या सब कुछ यहाँ पर दिख रहा। आ, इन्होंने कहा है कि भैया जी राशन भरने में परेशानी आ रही है, एक दिन को टच करेंगे या फिर पैकेट को टच करेंगे, बताएं भैया जी। तो देखो यहां पर इस तरह से दिखाई देगा, जैसे मान लो यहां पर ये एक लाभार्थी है, यहां पर आसमीन, ठीक, टीएचआर में आपने टच किया, ये वाला सर्किल पहले भी आप करते थे, कर दिया। उसके बाद दो ऑप्शन यहां पर आपको मिल जाएंगे, एक तो नंबर ऑफ डेज का, यानी कि डेज यानी दिन आप कह लो कितने दिन का आप टीएचआर दे रही हैं वो यहां से सेलेक्ट करना है, और पैकेट यानी कितने पैकेट दिए गए हैं वो यहां से सेलेक्ट करना है। समझ रहे हैं, यानी जो टीएचआर दिया जा रहा है वो जो है कैसे कैसे यानी कितने पैकेट उनको दिए गए, उस तरह से पैकेटों की संख्या एक टाइप से यहाँ से है। अब इसमें दिक्कतें आएंगी, क्यों? क्योंकि चावल भी तो वितरण होता है, वो तो पैकेट में नहीं आता। ऐसे ही और भी कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी। अब पैकेट का मतलब सिर्फ पोषाहार के समूह के द्वारा दिए जाने वाले पैकेट भरे जाएंगे, समझ रहे हैं मेरी बात को, या फिर कच्चा राशन जो कि वहां पर दलिया आती है, ऐसे सब कुछ अलग से आता है, उसके भी पैकेट ही आते हैं फिलहाल। तो यहां पर वो दलिया वो सब और जो भी कच्चे राशन में आता है, तेल का पैकेट हो गया, लेकिन चावल तो खुले ही मिलता, उसका कैसे दर्शाएंगे? तो कहीं ना कहीं पैकेट वाले ऑप्शन में क्या करना है, कैसे करना है, इस बात को लेकर के बहनों को थोड़ी बहुत दिक्कतें हैं। अब आप में से किसी भी भाई बहन ने अगर भरा हो या आपकी परियोजना में विभागीय अधिकारियों द्वारा इस बारे में कुछ सलाह दी जाए कैसे भरना है, क्या करना है, तो आप अवगत करा देना ताकि पता चल जाए कहां पर कैसे क्या चीजें इसको लेकर के कराई जा रही हैं अलग-अलग जिलों में। ठीक है, क्योंकि अभी जल्दबाजी ना करें। देखो ये जो डेज लिखे हैं यहाँ पर तो दिनों की संख्या है जो कि आप भर देंगे। जनरली 25 दिन का आप सब पहले भी भरती थी, तो अभी भी आप 25 दिन अगर सेलेक्ट हो, होते होंगे तो आप कर लेंगी और कर देंगी। लेकिन पैकेट भी भरे जाने अगर आवश्यक है, क्योंकि यहाँ पर ये स्टार वाला ऑप्शन लगा हुआ है इस पर, तो शायद भरा जाना जरूरी हो, तो कहीं ना कहीं पैकेटों की संख्या भरी जाएगी, तो उस पर भी जो समूह से आता है वो तो पैकेट वाला, उसमें भी आसानी हो जाएगी। तो जैसा कुछ होगा फिर बताया जाएगा, परेशान ना हो। कंचन देवी बहन प्रतापगढ़ से, उन्होंने भी देखो ये भेज दिया क्या क्या बदलाव हुए हैं पोषण ट्रैकर पर नए वर्जन में, वो दर्शाए गए। जैसे कि Anganwadi will be able to plan their stock requirement through stock register, तो स्टॉक रजिस्टर का भी एक नया मॉड्यूल टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। Revamp Anganwadi centre migration, revamp the future जो to migrate from PW to LM, यानी जो गर्भवती हैं उनसे धात्री में माइग्रेट करने के दौरान का जो भी थोड़ा बहुत दिक्कत होगा उसको लेकर के भी कुछ चीजें हैं। ऐसे ही कुछ और यहां पर बातें लिखी गई हैं, जैसे Aadhaar number is mark on verified Aadhaar list, और बाकी माइनर बग्स फिक्स किए गए हैं थोड़े बहुत, तो ये कुछ चीजें निकल के आई हैं नए वाले वर्जन में। अब यहां पर काम कैसे करना है, क्या-क्या बदलाव हैं, समय के साथ आपको एक दो दिन में सारी चीजें बता दी जाएंगी। टीएचआर भरने के दौरान कहां पर क्या सलाह दी जा रही है जनपदों में, वहां की परियोजनाओं में, वो सब आपके सामने बातों को हम रखेंगे। आप सब अपने अपने अकॉर्डिंग जहां पर जैसा बताया जा रहा हो जानकारी व्हाट्सएप कर सकती हैं। भानुमति बहन मऊ से हैं। देखो यहां पर एक बहुत बड़ी जानकारी निकल के आ रही है। सुबह मैंने इस मामले में आवाज उठाई थी। दरअसल यहां पर आंगनबाड़ी बहनें और आशा, लगभग 42 लाख परिवार, इन सबने विरोध दर्श जो है दर्शाया है इस आर्टिकल के मुताबिक। बाकी रियल में अगर आप देखेंगे तो 42 के बयालीसों लाख परिवार जो है वो इस बारे में जो अपना विरोध दर्ज नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत से लोग हैं जो पार्टी को सपोर्ट भी करेंगे। मामला क्या है वो हम बता दें। भाजपा के घोषणा पत्र में मानदेय वृद्धि को शामिल नहीं करने पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने विरोध दर्ज किया है और ये जो खबर है आज जयपुर में 16 अप्रैल को राजस्थान में प्रकाशित की गई। मामला राजस्थान से ही हाईलाइट है, क्योंकि राजस्थान में आप सबको पता है कि वहां पर कांग्रेस सरकार ने आंगनबाड़ी बहनों को मानदेय वृद्धि का जो मुद्दा है अपने वचन पत्र में शामिल किया और यूनियन चाह रहा था, छोटेलाल बुनकर जी जो वो भी चाह रहे थे और उन्होंने लेटर भी लिखे हैं हर एक पार्टी के लिए, लेकिन बीजेपी पार्टी ने उसको उसमें शामिल नहीं किया। तो इससे नाराज होकर के यहां पर आप देख रहे हैं कि बहनों ने फैसला किया है कि वो सरकार का इस चुनाव में विरोध जो है करेंगे। साथ ही यहां पर आप देख, और 45-40 लाख जो भी आंकड़ा हो, कम भी मान लो, 10 लाख भी मान लो, 15 लाख मान लो, इन इतने लोग तो आसानी से हो ही जाएंगे जो सरकार से खफा हैं, क्योंकि आप सब जानते हैं 2018 में मात्र 1500 बढ़े, उसके बाद आज तक कोई ना पैसा बढ़ा और आज भी जो बढ़ा भी है मौजूदा समय का वो अमाउंट भी बहनों की मेहनत के हिसाब से काफी कम है, जिसको ध्यान में रखते हुए सरकार को सोचना था, सरकार से काफी उम्मीदें थी और काम सरकार ने जरूर पिछले 5-6 सालों में ज्यादा बढ़ा दिए हैं। अब उन कामों को देखें, मेहनत को देखें और फिर पैसों को देखें तो काफी अंतर निकल के आता है। तो इसीलिए सरकार से बहनें नाखुश हैं और उम्मीद थी मौजूदा सरकार केंद्र में वो कुछ ना कुछ बहनों की तरफ ध्यान देती और जरूरत भी थी, तो एक ये बड़ा कदम सरकार की तरफ वोट बैंक का भी आ, इसी चुनाव में दिखाई देता। कहीं ना कहीं अब सब बहनें सरकार से खफा हैं, तो अब देखने को मिलेगा थोड़ा बहुत ही सही, लेकिन इसका असर जो है चुनाव में जरूर सरकार पर दिखेगा। खैर, यहां पर लिखा गया है मानदेय को लेकर मैं पहले बता चुकी हूं कि मार्च का 4500 आया है, इसके बावजूद कुछ नहीं आया है। बहुत दुख के साथ कहती हूं कि सभी बहनों का नहीं आया। तो देखिए, मानदेय भी बहनों का दो दो महीने से और कई कई राज्य में इससे ज्यादा महीनों का बकाया चल रहा। राजस्थान जैसे राज्य में तो कई महीने का बकाया चल रहा। तो अब आप सोचो ऐसी जगह बहनें सरकार को वहां पर वोट देंगी भी या नहीं? तो जाहिर सी बात है नहीं देंगी, विरोधी दर्ज करेंगी। तो यहीं पर यह एक मामला प्रसारित किया गया है कि भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र में मानदेय वृद्धि और प्रोत्साहन राशि में सम्मानजनक बढ़ोतरी आज भरोसा नहीं दिए जाने पर जयपुर व प्रदेश सहित देश भर के 42 लाख मातृशक्ति परिवारों ने विरोध दर्ज किया। दरअसल यहां पर कई स्टेटों के यूनियन मिलकर के विरोध दर्ज कर रहे हैं और उसको लेकर के बैठक भी भाई की हो चुकी थी और ये मिलकर के ऑल इंडिया आप समझ सकते हैं एक तरह से स्तर पर ये चीजें की जा रही हैं जिसमें कई स्टेट शामिल हैं इसी विरोध में बीजेपी सरकार के, क्योंकि उन्होंने मांगों की अनदेखी की है और मेहनत कर इन महिलाओं की तरफ उन्होंने ध्यान नहीं दिया। जिस तरह से वो काम बढ़ा रहे हैं, जिस तरह से वाहवाही बस जो है पीठ थपथपाने के लिए आ जाते हैं, कभी यशोदा माँ का टाइटल, कभी कोई टाइटल बस दे दिए जाते, लेकिन वो मौजूदा समय पर उनकी हालत क्या है उस ओर किसी का भी ध्यान नहीं है। 1975 से योजना शुरू हुई और आज तक इन वर्करों को किसी भी श्रेणी का कर्मचारी तक जो है अधिकार नहीं दिया गया। अब आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि एक बहुत बड़े तबके की जो है अनदेखी की गई है और ये कोई छोटा मोटा जो है यहाँ पर आंगनबाड़ी का ये विभाग बाल विकास विभाग नहीं है, इसका पूरा अपना मंत्रालय है और उसके बावजूद भी इतना लंबा समय बीत गया, लेकिन इन वर्करों के जो है काम को देखते हुए उनकी ओर कोई ढंग के नियम कायदे बने ही नहीं और ना ही ढंग का आज उनको पैसा भी मिल रहा। ये सब चीजें हैं तो कहीं ना कहीं अनदेखी तो की गई है पिछली सरकारों में भी और मौजूदा सरकार से भी उम्मीदें थी, काफी वक्त उनका भी देखने को मिला, लेकिन बदलाव कुछ भी कहीं भी नहीं दिखे। तो कहीं ना कहीं अब इसका खामियाजा बीजेपी सरकार को इसी लोकसभा चुनाव में आंगनबाड़ी और आशा की बदौलत देखने को मिलेगा, क्योंकि बहनों में काफी नाराजगी है। घोषणा पत्र में उनकी मांगों को जगह तक सरकार ने नहीं दी, पूरा करने की तो बात दूर की है, जगह तक नहीं दी। आप सबको पता है 2017 में बीजेपी सरकार ने भी बहनों की मानदेय जैसे मुद्दों को शामिल कर लिया था, लेकिन उसके बाद में उन मुद्दों को पूरा नहीं कर पाए। सम्मानजनक मानदेय वृद्धि का वादा किया था जो कि अन्य राज्यों के बराबर तक नहीं दे पाए। समझ रहे हैं, अभी भी कई स्टेट हैं जिससे आधा पैसा केवल यूपी में मिल रहा, और यूपी सरकार के अंश की बात करें तो ना के बराबर ही पैसा सरकार दे रही, और काम की बात करें तो हर विभाग जो अपने विभागीय कार्य, गैर विभागीय कार्य, हर तरह के कार्य हैं, सरकार की सभी योजनाएं हैं अलग से जो चल रही हैं, उनका भी कहीं ना कहीं काम उन्हीं के कंधों पर डाल दिया जाता है। या कोई सर्वे हो, किसी भी तरह की योजना का प्रचार प्रसार हो, या कभी भी विपरीत परिस्थितियां बने कोविड जैसे काल की, तो वहां पर भी सबसे आगे इन्हीं वर्करों को लगा दिया जाता। यहां तक कि निर्वाचन जैसे कामों में भी इन्हीं वर्करों से जो है काम कराए जा रहे हैं। फिर भी आप देख रहे हैं ना तो मानदेय वृद्धि और ना ही सम्मानजनक जो है सरकार ने अपना जो वादा पूरा किया मानदेय वृद्धि का, न सेवा शर्तों में सुधार का भी लिखित में वादा किया था वो भी निभाया, और दो दो बार जो है चुनाव में आ चुके सत्ता में, उसके बावजूद भी दोबारा ध्यान ही बिल्कुल भी नहीं दिया, और ना अब तो ना वचन पत्र में रखते हैं और ना ही उन चीजों को पूरा करते हैं। अब उनका रखने का कोई औचित्य ही नहीं बनता जब पिछली बार रखा और पूरा नहीं किया। तो ये चीजें हैं। फिलहाल केंद्र सरकार से उम्मीदें थी मोदी जी से, लेकिन वो भी अब कहीं ना कहीं उम्मीदों पर पानी फिर चुका। शशिकला बहन जौनपुर से हैं, उन्होंने भी इस तरह की जानकारी ऑल इंडिया को भेजी थी। अब आज के इस वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं। धन्यवाद।